हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और होना भी चाहिए। बहुत सारी रिक्वेस्ट के बाद में एच एफ सी एल, जी हाँ, H F C L limited पे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आया था। एच एफ सी एल पे एक कवरेज ज़रूर होनी चाहिए और H F C L trending momentum पे है। H F C L optical fibres की एक बहुत बेहतरीन कंपनी आगे रही है और अभी भी है। कंपनी के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, जिसे मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाना चाहूँगा। अगर आपने इसमें पैसे लगा के रखे हैं तो आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें देखनी चाहिए। इस साल स्टॉक ने गजब की मोमेंटम किया और स्टॉक ने लगभग 200 परसेंट का रिटर्न्स अपने लो से, अपने आ, लो से इसने रिकवर किया है। अगर मैं इस स्टॉक का पाँच साल का चार्ट दिखाऊंगा तो आपको नज़र आएगा कि ये बारह तेरह रुपये का स्टॉक था और एज मैक्सिमम अगर आप देखेंगे स्टॉक बहुत बड़ा है। 2000 का स्टॉक कौड़ियों के भाव मिल रहा था तेरह चौदह रुपये पे। जिन्होंने भी पैसे लगा के रखे होंगे उनके 200 परसेंट का रिटर्न्स ऑलरेडी मिल चुका है। पिछले आप देख पा रहे होंगे 2002 में ये स्टॉक लगभग 2000 में इक्कीस सौ रुपये का था। उसके बाद धीरे धीरे करके स्टॉक में बड़ी करेक्शन आई। वजह क्या थी कुछ भी पता नहीं। फिफ्टी सेवन रुपीज़ का स्टॉक सीधे 2000 तक जाता और फिर स्टॉक पे बड़ी करेक्शन आती है। तो ये समझना होगा आपको कि स्टॉक तेरह रुपये से सौ रुपये तक गया हुआ है और सौ रुपये से फिर कब गिर जाएगा इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। इसीलिए काफ़ी फंडामेंटल को रीड करना बहुत ज़रूरी होता है और बिजनेस मॉडल को समझना बहुत ज़रूरी होता है। अगर बिजनेस मॉडल समझिएगा तभी तो आप टाइम को इसके साथ में रिलेट करके स्टॉक के बारे में आप कोई एनालिसिस कर पाएंगे। अदरवाइज़ आप अगर स्टॉक के बिजनेस मॉडल कंपनी के नहीं समझेंगे तो आपको अब इस टाइम का अनुभव भी नहीं होगा कि मार्केट क्या कह रहा और इस टाइम का ट्रेंडिंग बिजनेस क्या है, ये आप नहीं सोच पाएंगे। एच एफ सी एल ये एक टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर एनेबलर है और active interest spanning telecom infrastructure development करती है। सिस्टम इंटीग्रेशन है, manufacture and supply of high end telecom equipment, optical fibres, optical fibre cables. मतलब टेलीकॉम कंपनीज को सर्विस प्रोवाइड करवाने में इनके पास दो अच्छी चीज़ें हैं, ऑप्टिकल फाइबर केबल और ऑप्टिकल फाइबर। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ों के वजह से कंपनी में रनिंग आई है। बिकॉज 5G और अभी जो चल रहा है वो आने वाले टाइम का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ के जा सकता है ऑप्टिकल फाइबर, और इसी के लिए ये कंपनी इतनी रन की। और अगर मैं इसकी पोर्टफोलियो की बात करूंगा तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। आप इस आर्टिकल को हमारे वीडियो को पोस्ट करने के बाद में पढ़ लीजिएगा।
पीएलआई स्कीम के तहत जितने भी इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरर है उन्हें प्रोत्साहन दिया जा रहा है कि बल्क में प्रोडक्शन करें ताकि एक्सपोर्ट में ज़्यादा मिले, और इसी के चलते ये पीएलआई स्कीम निकाला गया है गवर्नमेंट के तरफ से। Optical fibre, wifi system, microwave radio, routers, ethernet switch, electronic fuses, electronic optic device and others. Sector served किसको किसको कंपनी ये माल बेचती है, तो टेलीकॉम को, डिफेंस को, रेलवे को, railway utility and security, surveillance network, both private and government sector. ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, मतलब कंपनी सिर्फ प्राइवेट पे डिपेंडेंट नहीं है, गवर्नमेंट के तरफ से भी इस कंपनी को बड़े ऑर्डर्स निकल के आते हैं। तो आप अगर मानिएगा तो 70% की जो रेवेन्यू इनकी निकल के आती है वो निकल के आती है टेलीकॉम प्रोडक्ट से, और 22% की रेवेन्यू जी हाँ कॉन्ट्रैक्ट से इनको 78% की रेवेन्यू और 22% की रेवेन्यू इनको आती है टेलीकॉम इक्विपमेंट से। ऑर्डर बुक अगर देखिएगा तो ऑर्डर बुक 2020 दिसंबर में इन्होंने बुक किया था 6400 करोड़ का और 4500 करोड़ का बीएसएनएल के तरफ से। काफ़ी अच्छा ऑर्डर बुक था। डिफेंस के प्रोजेक्ट के लिए 57 परसेंट, ऑप्टिकल फाइबर्स के लिए 14 परसेंट, आर जे I L के लिए 14 परसेंट और भारत नेट 7 परसेंट। चीज़ों को हमने आपके सामने प्रेजेंट किया। बहुत ही तगड़ी कंपनी नज़र आ रही है। ये सर, ये सभी चीज़ें जो थी ये थी कंपनी के पॉजिटिव पॉइंट्स। देखिए Tata, Reliance Jio, Bharti Airtel, Nokia, L N T और B S N L, B P C L, I O L, RailTel, H F C L, H P C L, P C G, GAIL और सऊदी रेलवे एंड अदर्स। मतलब सोच के देखिए कि क्या मतलब ज़बरदस्त इस कंपनी का कस्टमर बेस है। थर्टी प्लस कंट्रीज़ में माल बिकता है, माल इनका जाता है और काफ़ी और भी डिटेल्स में यहाँ पे बताई गई है, आप इसे पोस्ट करके देख लीजिएगा। ये थी ओवरऑल अच्छी चीज़ है। बट नेगेटिव बात क्या है, तो देखिए नेगेटिव बात इसमें सबसे बड़ा है कि ये कंपनी क्या है, ये कंपनी है प्रमोटर्स से प्लेस्ड भरा हुआ है। 42% की प्रमोटर्स होल्डिंग में 44% की हिस्सेदारी क्या है, गिरवी रखे हुए हैं। डिविडेंड पेयर स्टॉक है, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, आप इस चीज़ को मान सकते हैं। इंपॉर्टेंट अभी क्या निकल के आई जिसके वजह से अपर सर्किट लगा इस स्टॉक पे, तो देखिए इंपॉर्टेंस जो है वो हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया। अभी आप कहेंगे ये पोस्ट तो आपने अभी अभी किया, तो बट ये कंपनीज़ की जो डिटेल्स थी वो डिटेल्स जो आई थी कि इसकी ऑर्डर बुक मिली है, उस ऑर्डर बुक के लिए हमने आपको अपडेट कर दिया था कल ही। देख लीजिए कल के ट्रेडिंग सेशन पे ही हमने इस चीज़ को कहा था कि एच एफ सी एल को 200 लगभग 300 करोड़ के आसपास में रेलटेल कॉरपोरेशन से इनको एक छोटा सा ऑर्डर मिला है और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का।
For setting up a secured optical packet switch network of a defence forces. तो ये इनको ऑर्डर मिला जिसके वजह से कल अपर सर्किट लगा। इस चैनल को जुड़ जाइए, इस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, यहाँ पे आपको बहुत सारी खबरें मिलेंगी। अभी आलोक इंडस्ट्रीज़ का वीडियो प्रेजेंट किया जिसमें गेल इंडस्ट्रीज़ की जो पिल है वो उसको एन सी एल टी ने रिजेक्ट कर दिया है, डिसमिस कर दिया है। Memorandum of understanding Tata steel के साथ में आर वी एन एल का हुआ और आ, आ, गौतम अदानी आ, जो है आ, अदानी ग्रीन, उस कंपनी ने एक बड़ी आ, कंपनी को एक्वायर किया और ना जाने ढेरों सारे अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते जाएंगे। आप इस चैनल को विजिट कीजिए, उसके बाद आपको अच्छा लगे तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही आपको मिलेंगे यहाँ पे कुछ ऐसे स्टॉक जो मैं मेंबर्स के साथ में शेयर करता हूँ जिसमें हाईली पोटेंशियल रहता है कि अपसाइड मोमेंटम होने के on the basis of our analysis. इसे कॉल्स या टिप्स ना सोचिएगा। टाटा इन्वेस्टमेंट 1350 पे प्रेजेंट किया, आर्टिकल्स की स्क्रीनशॉट है, आप यहाँ पे आके देख लीजिएगा। टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन ने उसी दिन बड़ी मोमेंटम दी 1470 का और कल के ट्रेडिंग सेशन पे इस स्टॉक ने 1500 का टच किया हाई। जी हाँ, और साथ ही देखिए कल हमने अपडेट किया 4 अक्टूबर को आरती इंडस्ट्रीज़ को, बड़ी मोमेंटम हुई। 970 में स्टॉक को अपडेट किया था, अपडेट करते करते ये 975 80 तक पहुंच चुका था। सभी जगहों पे पोस्ट करते करते कम्युनिटी सेंटर और हमारा जो टेलीग्रा-, टेलीग्राम चैनल है गोल्ड मेंबर्स के लिए वहाँ पे। और देखिए स्टॉक ने, आ, लगभग एक से डेढ़ घंटे के अंदर में बड़ा मोमेंटम किया, थाउजेंड रुपीज़ को क्रॉस करने के बाद में ये थाउजेंड टेन का हाई बनाया और एंड ऑफ the day इस स्टॉक ने थाउजेंड ट्वेंटी का हाई बना के क्लोजिंग किया है। तो ये सभी चीज़ें आपको मिलेंगी यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे, ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ये एक आधा आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो स्टॉक मैं मेंबर्स के साथ में शेयर करता हूँ डेमो के तौर पे। पूरा सर्विस पाने के लिए आपको 599 का गोल्ड प्लान एक्टिव करना होगा, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। तो एज यूजुअल आप, आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हैं। बात होती है एच एफ सी एल की, तो देखिए बड़ा पैसा लगा के ना बैठिएगा, कंपनी तो बहुत अच्छा है बट पिछले कुछ सालों में इन्होंने परफॉर्मेंस क्यों नहीं दिया। ऑप्टिकल फाइबर्स तब भी था, आज भी है। 55% की प्रमोटर्स। और एक नेगेटिव पॉइंट हमने आपको नहीं दिखाया जो कि आपको देखना चाहिए और इस चीज़ से डरना चाहिए कि प्रमोटर्स की होल्डिंग 42% की है और पब्लिक की होल्डिंग 55% की है। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखिएगा। जब कोई स्टॉक बहुत बड़ा करेक्शन करता है ना, इसमें पब्लिक की ही सबसे बड़ा हाथ रहता है स्टॉक को चढ़ाने में और स्टॉक को उतारने में, because ये थोड़े से में ही पैनिक होकर सारे स्टॉक को बेचने के लिए रोड पे लग जाते हैं, स्टॉक पे लोअर सर्किट कंटिन्यूअसली लगता जाता है। तो ये सभी चीज़ें मैंने सोचा आप तक ज़रूर पहुंचनी चाहिए। स्टॉक पे आप बने हुए हैं तो भी आपके लिए फ़ायदा, अगर आप बनना चाहते हैं तो भी आपके लिए फ़ायदा है। आ, इस डिटेल्स को देखने के बाद में आप पूरी तरीके से इस स्टॉक के बारे में एनालिसिस कर पाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दो लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, मेंबरशिप और टेलीग्राम का, आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.